वेल, दोस्तों अगर आप भी बैंक ऑफ बड़ौदा का एक ऐसा credit card apply करना चाहते हो जो कि आपको लाइफ टाइम फ्री के साथ एक हायर लिमिट के साथ भी मिले, तो भाई सबसे पहले आप यहाँ पे प्रूफ देख सकते हो। मेरे को इस कार्ड के अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टार्टिंग में ही पचास हजार की लिमिट देखने को मिल गई। और भाई देखो मैं ना आपको लिटरली बता रहा हूं, अगर आप अभी के मौसम में ये वाला कार्ड अप्लाई करते हो ना तो भाई बैंक ऑफ बड़ौदा के ऐसे बहुत सारे credit card हैं जो कि पहले अप्लाई करने पर आपको कोई ना कोई ज्वाइनिंग फीस और कोई ना कोई एनुअल चार्जेस देने पड़ते थे। लेकिन भाई अभी बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से एक बहुत तगड़ा ऑफर चला जा रहा है। यहाँ पे ना आपको credit card life time free basis पे भी दिया जा रहा है। अब देखो बैंक ऑफ बड़ौदा का ये credit card आपको लाइफ टाइम फ्री प्रोवाइड करवाना, इसके पीछे मेरे को एक ही कारण लगता है और वो है बैंक ऑफ बड़ौदा के credit card का यूजर बेस बढ़ाना। अब देखो जब भी बैंक ऐसा करता है ना तो समझ जाओ कि उस वक्त उस credit card के हायर अप्रूवल देखने को मिलने वाले हैं और ये भी हो सकता है कि बिना किसी इनकम प्रूफ है, बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के ये वाले कार्ड आपको प्रोवाइड करके दे दिए जाएं। तो भाई अभी आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसको मिस बिल्कुल मत करना। लेकिन देखो जब भी आप जाओगे ना बैंक ऑफ बड़ौदा की वेबसाइट पे इन credit card को अप्लाई करने के लिए, यहां पे आपको छत्तीस सौ ऐसे कार्ड मिलेंगे जो कि अप्लाई किए जा सकते हैं। लेकिन भाई मेरी नजर में सिर्फ तीन या चार ऐसे कार्ड हैं जो कि बेस्ट है अपनी कैटेगरी के अंदर। एक बार मैं आपको तीनों के बारे में बता देता हूं। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे जो कार्ड आता है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा का स्नैपडील credit card. अब देखो बहुत से लोगों ने इसको बिन फालतू में प्रमोट किया है। आप मेरे को एक बात बताओ, आज की डेट में अगर ये कार्ड आपको मिल भी रहा हो तो भाई आज की डेट में कौन शॉपिंग करता है स्नैपडील पे? बहुत से लोग अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और ज्यादा से ज्यादा जाएंगे तो मिंत्रा पे चले जाएंगे। अब देखो दिक्कत ये नहीं कि लोग शॉपिंग नहीं करते, दिक्कत ये है ना इस कार्ड के अंदर आपको चार्जेस भी पे करने पड़ते हैं। देखो इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे two forty nine plus GST joining fees भी देना पड़ेगा और two forty nine plus GST इसके एनुअल चार्जेस भी देने पड़ेंगे। तो भाई देखो इस कार्ड को हम सबसे पहले तो साइड करते हैं क्योंकि ज्यादा इसके यूजेस है ही नहीं। अब हमारे यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे कार्ड आता है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा का प्रीमियर credit card. अब देखो इस कार्ड के अंदर जो इसके एनुअल चार्जेस या फिर जो इसके ज्वाइनिंग फीस है ना उसको देखते हुए ये credit card तो वैल्यू फॉर मनी है, लेकिन जब आप इसके ज्वाइनिंग चार्जेस पे करोगे तब आपके माइंड में बहुत सारे कार्ड आएंगे। देखो इसका सबसे पहले बात तो ज्वाइनिंग फीस आपको हजार रुपए प्लस एनुअल फीस हजार रुपए देने पड़ेंगे। अब यहीं पे हमारे पास इतने चार्जेस के अंदर ना एसबीआई का कैशबैक भी आ जाता है और उसके बाद एचडीएफसी बैंक का मिलीनिया कार्ड भी आ जाता है जो कि इससे कहीं ज्यादा बेस्ट है। तो भाई अगर आपको इतने पैसे देने ही पड़ रहे हैं तो आप इन कार्ड की तरफ जाना है इसको छोड़ के। अभी हम बात करते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा का एक ऐसा कार्ड जो कि आपको लाइफ टाइम फ्री बेसिस पे दिया जा रहा है, वो है हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा का इजी credit card. लेकिन यार देखो ऐसा नहीं है कि ये वाला कार्ड आपको हमेशा ही लाइफ टाइम फ्री मिलता रहेगा, कभी कभी बैंक ऑफ बड़ौदा इस पे लाइफ टाइम फ्री ऑफर चला देता है, वरना इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको पांच सौ रुपए ज्वाइनिंग फीस और पांच सौ रुपए एनुअल चार्जेस पे करने पड़ते हैं। तो भाई देखो मैं तो यही कहूंगा अगर आपको ये वाला कार्ड लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है तो भाई इसको फटाफट ग्रैब कर लेना। मैं इसका पूरा प्रोसेस इसी वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं। लेकिन यार देखो बहुत से लोग ना एक और गलती कर देते हैं, मैं यहाँ पे जो भी प्रोसेस बताता हूँ और जो भी टिप्स आपको देता हूँ वो लोग ना उसको स्किप कर देते हैं, जल्दी जल्दी में खुद जाके अपना कार्ड अप्लाई कर देते हैं और कोई ना कोई ऐसी गलती कर देते हैं जिसकी वजह से उनका जो कार्ड है वो रिजेक्ट भी हो जाता है और उनको सिविल के अंदर एक इंक्वायरी भी लग जाती है। तो भाई आप ये गलती बिल्कुल मत करना, पहले वीडियो को पूरा देख लो, प्रोसेस समझ लो और जो मैं आपको टिप्स बताने वाला हूं उसको ध्यान से सुन लो, उसके बाद ही आप कार्ड अप्लाई प्रोसेस को स्टार्ट करना। तो फिर चलो कार्यक्रम हम अपना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कार्ड अप्लाई का डायरेक्ट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, वहां से आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने नाम का टाइटल चूज कर लेना है, आप मिस्टर मिसिस जो भी लगाते हो आप यहाँ पे चूज कर सकते हो।
उसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम हमारा ऑप्शनल है और उसके बाद आपको लास्ट नेम डालना है। और उसके बाद आपको अपनी पर्सनल ईमेल आईडी डालनी है और आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको अपना करंट एड्रेस का pin code, PAN card number और आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सारी चीजें सिलेक्ट करके उसके बाद आपको अपनी नेशनलिटी चूज करके प्रोसीड कर देना है। अब इस वाले पेज पे इनकी दोनों ही टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सिंपली आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको अपनी ऑक्यूपेशन टाइप डालनी पड़ेगी, जैसे कि आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आपको सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। देखो भाई आप इन दोनों में से कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपका ऑक्यूपेशन हो। तो हमने यहाँ पे सैलरीड पर्सन चूज कर लिया। उसके बाद आपको अपनी ग्रॉस एनुअल इनकम भी डाल देनी है। अब देखो यार बहुत से लोग ना यहाँ पे सबसे पहले तो मंथली इनकम डाल देते हैं, जो कि आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना। आप साल के अंदर कितना पैसा कमाते हो वो आपको यहाँ पे बताना है और मेक श्योर करना कि आपकी ग्रॉस एनुअल इनकम कम से कम यहाँ पे आप तीन लाख से अबव डालना, तभी आपके कार्ड अप्रूवल के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। उसके बाद ये पूछ रहा है कि क्या आप बैंक ऑफ बड़ौदा का कोई और को ब्रांडेड कार्ड अप्लाई करना चाहते हो, तो भाई यहाँ पे आपको सिंपली लास्ट वाले पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको बताना पड़ेगा कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑलरेडी कस्टमर हो या फिर नहीं हो। तो भाई आप वो अपने हिसाब से येस या नो पे टिक कर सकते हो। उसके बाद ये पूछ रहा है कि क्या आपके पास कोई और भी बैंक का credit card है, तो भाई देखो अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे इशू बैंक का नाम यहाँ पे डाल देना। उसके बाद आप अपने credit card की लिमिट चूज कर लेना। इससे फायदा ये होता है कि credit card के अप्रूवल के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन भाई हम यहाँ पे नो सिलेक्ट करते हैं क्योंकि भाई ऐसा नहीं है कि सभी के पास credit card हो। हमने यहाँ पे दोनों पे नो टिक कर दिया, उसके बाद हम कंटिन्यू कर देते हैं। अब इस वाले पेज पे आपको अपना कंप्लीट रेजिडेंशियल एड्रेस देना पड़ेगा, जैसे कि आपका एड्रेस लाइन वन टू थ्री, उसके बाद लैंडमार्क, पिन कोड, अपना स्टेट वगैरह डाल के यहाँ पे आप सबमिट कर देना। और भाई मेक श्योर करना कि आप इस एड्रेस पे अवेलेबल होने चाहिए क्योंकि इसी एड्रेस पे आपका credit card डिलीवर किया जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने सारा चीज डाल के यहाँ पे प्रोसीड कर दिया। अब इस वाले पेज पे आपको अपनी इंप्लॉयमेंट डिटेल भी डालनी पड़ेगी। अब जैसे कि हमने यहाँ पे सैलरी चूज किया था, तो भाई आप जिस भी कंपनी के अंदर काम करते हो सिंपली आपको उस कंपनी का नाम बता देना है। उसके बाद आपको अपना प्रोफेशन चूज कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो चार पांच आ जाएंगे, इनमें से कोई सा भी सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको अपनी डेजिग्नेशन चूज कर लेनी है, यानी कि आप जिस भी कंपनी के अंदर जिस भी पद पे काम करते हो वो आपको यहाँ पे एंटर करना है और आप उस कंपनी के अंदर कितने साल से काम कर रहे हो या फिर आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है, ये सारी चीजें सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे आपने जो भी कंपनी का नाम फिल किया था उस कंपनी का आपको यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस देना पड़ेगा, जैसे कि address line one two three, pin code, city, state, और ये सारी चीज डालने के बाद आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमको यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ चुका है और ये कह रहा है कि आपको यहाँ पे पचास हजार रुपए तक की लिमिट का credit card दिया जा सकता है। अब भाई देखो यहाँ पे हमारे पास ना बहुत सारे credit card के ऑप्शन आ रहे हैं, तो भाई देखो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आपको कौन सा credit card यहाँ पे अप्लाई करना है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पे इजी credit card चूज कर लेना, ये हमको अभी फ्री मिल रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस credit card के सबसे पहले तो आपको थोड़े बहुत बेनिफिट बता दिए गए हैं। उसके बाद अगर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस के बारे में भी बताया जा रहा है, जो कि भाई आपको बिल्कुल फ्री है। यानी कि जो हमको पैसे मतलब पांच सौ रुपए देने पड़ते थे वो अभी बिल्कुल नहीं देने पड़ रहे। आपको यहाँ पे lifetime फ्री का सिंबल भी देखने को मिल जाएगा। तो वही सिंपली अब इसको आपको कंफर्म कर देना है। अब कंफर्म करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको अपनी थोड़ी एडिशनल डिटेल भी डालनी पड़ेगी, जैसे कि आपका मैरिटल स्टेटस, उसके बाद आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी डाल देनी है, ये हमारा ऑप्शनल है तो आप ज्यादा टेंशन मत लेना। उसके बाद ये पूछ रहा है कि जो भी कार्ड आपने सिलेक्ट किया है उस कार्ड पे आप कौन सा नाम प्रिंट करवाना चाहते हो, तो भाई आप यहाँ पे अपना नाम डाल के प्रोसीड कर देना। उसके बाद आपको अपना अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर भी देना है, ये ऑप्शनल है, आप दो या फिर ना दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद आपको अपना मदर मैंडेट नेम चूज करना है। अब देखो भाई आपकी माता जी का शादी से पहले जो भी नाम था वो नाम आपको यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद आपको अपना फादर नेम, आपका परमानेंट मेलिंग एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। अब यहाँ पे सारी चीजें डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट कर देना है। अब इस वाले पेज पे हमारे से एड ऑन कार्ड के लिए पूछ रहा है, तो अगर आप एड ऑन करवाना चाहते हो तो आप यहाँ से बिल्कुल करवा सकते हो, लेकिन अभी हम नो पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे हमने जैसे ही सबमिट किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब यहाँ पे हमारे पास कुछ इनकी तरफ से ऑप्शनल डेटा आ रहा है, आपको इसको भी नो पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे हमको कुछ अपने डॉक्यूमेंट यहाँ पे डालने पड़ेंगे, तो सबसे पहले हमको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ डालना पड़ेगा, उसके बाद आइडेंटिटी प्रूफ डालना है और उसके बाद आपको अपना इनकम प्रूफ भी डाल देना है। तो वही सिंपली हम यहाँ पे फोटोग्राफ पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी ये फोटो खींच के यहाँ पे अपलोड कर देना। उसके बाद आपके पास कुछ टर्म एंड कंडीशन का पेज आ रहा होगा, सिंपली आपको सारी टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके प्रोसीड कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको सबसे पहले अपने आधार कार्ड के थ्रू साइन अप करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपको सिंपली नाउ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से आपको कुछ डॉक्यूमेंट दिए जा रहे हैं, तो यहाँ पे आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हम एनएसडीएल ई साइन की वेबसाइट पे आ चुके हैं, तो यहाँ पे आपको सिंपली अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है, उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही आप सबमिट करते हैं हमारे डॉक्यूमेंट सक्सेसफुल यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं और वो सक्सेसफुल वेरीफाई भी हो चुके हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास थैंक यू का पेज आ चुका है और यहाँ पे आपको नीचे में एक एप्लीकेशन आईडी भी देखने को मिल जाएगी। और वही देखो यहाँ पे ना आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि हमारे जीमेल पे एक वीडियो केवाईसी के लिए लिंक भेजा गया है। अब भाई देखो हो सकता है कि आपको आधे से एक घंटे का भी वेट करना पड़ जाए, मैं तो आपको इंस्टेंट दिखा दे रहा हूं, लेकिन यहाँ पे मेरे को 15 से 20 मिनट का वेट करना पड़ गया था ये जीमेल का लिंक आने में। अब यहाँ पे आप लिंक पे जैसे क्लिक करोगे ना आपकी वीडियो केवाईसी यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन भाई वीडियो केवाईसी से पहले एक चीज का आपको ध्यान रखना है, आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, एक पेपर और पेन लेके बैठना ताकि आप अपना सिग्नेचर करके दिखा सको। और इसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा, वो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेगा और आपके अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे स्कैन करके इसको दिखाना पड़ेगा और उसके बाद आपकी वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगी। तो दोस्तों ये था complete process bank of Baroda के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का। और भाई देखो आप इस वाले कार्ड को छोड़ के कोई अलग कार्ड में मत चले जाना, वरना भाई आपको उस पर चार्जेस भी पे करने पड़ सकते हैं। और देखो एक बार कार्ड अप्लाई हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दो से तीन दिन का वेट करना ही हो सकता है कि बीओबी की तरफ से कोई एजेंट आपके थ्रू वीडियो केवाईसी भी कर सकता है, मतलब वेरिफिकेशन के लिए, या फिर अगर आपका वीडियो केवाईसी फेल हो जाता है तो वहां पे आपका फिजिकल वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। यहाँ पे आपका एड्रेस वेरिफिकेशन मैंडेटरी होता है जो कि करना पड़ता है। और देखो मान के चलते हैं अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर कोई सेविंग अकाउंट या फिर कोई करंट अकाउंट होता है ना, तो उसके बिहाफ पे भी ना बिना किसी केवाईसी के या फिर बिना किसी फिजिकल केवाईसी के जो आपका कार्ड है वो अप्रूव करके दे दिया जाता है। तो भाई इस चीज को आपको ध्यान रखना है, अगर आपका अकाउंट है तो केवाईसी नहीं होगी, अकाउंट है तो आपकी केवाईसी यहाँ पे मैंडेटरी हो जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसी आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाती है ना, तो आपको इंस्टेंट जो आपका वर्चुअल कार्ड है या फिर जो भी आपके कार्ड की डिटेल है वो आपके ईमेल पे भी प्रोवाइड कर दी जाएगी और आपको मैसेज के थ्रू बता भी दिया जाएगा। अब इसके बाद आपको बीओबी के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसमें लॉगिन कर लेना है और वहीं से आप अपने कार्ड को पूरी तरह से मैनेज भी कर सकते हो और कंट्रोल भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस बीओबी के कार्ड को अप्लाई करने का। और आप एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव हुआ या फिर रिजेक्ट हुआ।